नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel important MCQ by Sandeep में। दोस्तों, deled 3rd semester math की तैयारी के क्रम में आज हम आपके सामने फिर से 10 सवाल का प्रैक्टिस सेट लेकर आए हैं। ये प्रैक्टिस सेट ऐसा है कि इसमें ऐसे क्वेश्चन दे रखे हैं जो आपकी परीक्षा में आ सकते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूरा वीडियो लास्ट तक देखिए ताकि एक एक क्वेश्चन आपके समझ में आ जाए और अगर ऐसा ही कोई भी क्वेश्चन आपकी परीक्षा में आ जाए तो आपसे बिल्कुल भी गलत ना हो, क्योंकि ज़्यादातर स्टूडेंट की समस्या होती है कि मैथ में बैक लग जाती है। एक दो नंबर से भी मैथ में बैक लग गई तो समझ लो बहुत परेशान हो जाते हैं सारे बच्चे, फिर उसके लिए आप बैक एग्ज़ाम दो। तो टाइम ना बर्बाद हो, इससे अच्छा यही है कि आप अच्छे से तैयारी कर लो। और ये जो मैथ की तैयारी है ये सिर्फ अभी काम नहीं आएगी, ये आपके आगे यूपी टेट और सुपर टेट इन सब में काम आने वाली है ये मैथ की तैयारी, तो इसको ज़रूर ध्यान से देखो। चलो शुरू करते हैं आज का वीडियो। वीडियो को शुरू करने से पहले एक निवेदन है, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो और घंटे का निशान जरूर दबा लो ताकि ऐसे ही वीडियो जब भी मैं अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो यहाँ पर जो पहला क्वेश्चन है, x square minus two x minus forty eight, इसके क्या करने हैं, गुणनखंड निकालने हैं। तो सबसे पहले हमें क्या करना होगा, एक्स स्क्वायर के साथ देखो कोई नंबर है नहीं है तो इसको हम लोग वन मानेंगे, और यहाँ पर है फोर्टी एट, तो फोर्टी एट वन जा फोर्टी एट होता है, ठीक है। अब अगला स्टेप ये है कि हमें माइनस टू एक्स को दो ऐसे भागों में तोड़ना है कि जिनका गुणा करने पर हमें फोर्टी एट मिल जाए, ठीक है, और घटाने या जोड़ने पर हमें माइनस टू एक्स मिल जाए। तो इसके लिए हमें फोर्टी एट के गुणनखंड करने होंगे। तो फोर्टी एट के हम आठ और छः के फॉर्म में गुणनखंड कर सकते हैं। आठ छंग अड़तालीस और आठ में छः घटाएंगे तो दो मिल जाएगा आसानी से। चलो इसको आगे करते हैं। X square minus two x को हम लोग minus eight x plus six x में तोड़ सकते हैं। आगे माइनस का फोर्टी एट ऐसे ही लिख देते हैं। अब इसके बाद इन दोनों में एक्स कॉमन ले लेते हैं। एक्स यहाँ एक्स स्क्वायर से एक्स कॉमन लिया तो एक्स मिला, माइनस एट एक्स से एक्स कॉमन ले लिया तो माइनस एट मिल गया। अब जो ये कॉमन मिला है एज इट इज उठा के यहाँ पर रख दो, ठीक। यहाँ तक तो हम कर चुके हैं। अब हमें ये इसमें से कॉमन लेना है, तो यहाँ पर देखो लिखा है एक्स और यहाँ लिखा है प्लस का सिक्स एक्स, तो यहाँ पर प्लस सिक्स एक्स जब एक्स कॉमन ले लेंगे तो बचेगा प्लस का सिक्स। अब जो कॉमन ले रखा है उसको अलग लिख लो और जो बाहर है ब्रैकेट के उसको एक ब्रैकेट में अलग लिख लो। तो ये यहाँ पर निकल के आ गया x square minus two x minus forty eight का जो गुणनखंड निकल के आया एक्स माइनस एट और एक्स प्लस सिक्स। उम्मीद करता हूँ कि ये चीज़ आपके समझ में आ गई होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अगला यहाँ पर जो क्वेश्चन है, अर्धवृत्त में स्थित कोण का मान कितना होता है। तो अर्धवृत्त, अर्धवृत्त में कोण, मान लो ये वृत्त है और ये सेंटर है इसका। अब यहाँ से अगर ऐसे एक लाइन खींच दे, यानी एक तरीके से इसको कह सकते हैं ये क्या है, ये व्यास है। अब व्यास वृत्त को दो हिस्सों में बांटती है, एक हिस्सा ये वाला और एक हिस्सा ये वाला। तो जब ये पूरा वृत्त था तो ये आधा हो गया, तो ये क्या कहलाएगा, अर्धवृत्त।
ठीक, ये अर्धवृत्त कहलाएगा। लेकिन अगर इसी पर हम कोण बना दें, अर्धवृत्त पे ये कोण बना दिया हमने, ठीक, ये इसका बेस ले लिया और ये यहाँ पर इसका ये कोण बन गया। तो ये जो कोण है, अर्धवृत्त पर स्थित कोण क्या कहलाएगा, कोण कितने का होगा, सीधा ये पूछा है। तो अर्धवृत्त पर जो कोण होता है वो 90 डिग्री का होता है, याद रखिएगा। अर्धवृत्त में स्थित कोण का मान 90 डिग्री होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोई व्यक्ति 50 रुपए वाले शेयरों में 8000 रुपये लगाता है, शेयर का दाम 85 हो जाता है, फिर उन्हें बेच देता है। अब लाभ की गणना करनी है। देखो ध्यान से, पहले शेयर का मूल्य कितना था, शेयर का मूल्य ये लोग आप लोग लिखिएगा क्योंकि डीएलएड में जब क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो ये सब लिखना पड़ेगा। पहले शेयर का मूल्य कितना था, पचास रुपये, ठीक। वर्तमान में कितना है, वर्तमान में शेयर का मूल्य कितना हो चुका है, पचासी रुपये। तो एक शेयर पर लाभ कितना है, एक शेयर पर लाभ, एक शेयर पर लाभ हमें मिल रहा है करीबन पैंतीस रुपये का, ठीक। अब जब उस समय उसने शेयर खरीदे थे पचास वाले शेयर, कुल शेयर उसने कितने खरीदे, आठ हजार रुपये उसने लगाए थे और शेयर खरीदे पचास। अब पचास शेयर खरीद, पचास रुपये के शेयर खरीदे, आठ हजार रुपये लगाए, तो कुल शेयर हमें कैसे पता चलेगा, कुल शेयर हमें इन दोनों को डिवाइड करने से पता चलेगा। तो एक जीरो ये कटा, एक जीरो ये, अब सोलह पंचे अस्सी, एक सौ साठ शेयर उसने कुल खरीदे और एक शेयर पर लाभ हो रहा है पैंतीस का, तो कुल लाभ कितना होगा, सीधा सीधा मल्टीप्लाई कर दो, पैंतीस इंटू एक सौ साठ। अब जो भी आएगा आप नीचे कमेंट में बताओ। देखो हम ही करके बता देते, ये जीरो यहाँ पर इसका आ गया। अब पैंतीस छक्के कितना होगा, पैंतीस छक्के होगा दो सौ दस, तो इक्कीस हासिल बचा, पैंतीस एक कम पैंतीस, और पैंतीस में अगर हम इक्कीस जोड़ दें तो ये हो जाएगा आपका छप्पन सौ, ठीक है। तो इसका कुल लाभ कितना आएगा, वो आएगा छप्पन सौ। आप इसको फिर से एक बार कैलकुलेट करके देख लीजिए, कहीं गड़बड़ ना हो। पैंतीस और एक सौ साठ का गुणा, ठीक है, तो ये आपका निकल के आएगा छप्पन सौ। अगला क्वेश्चन है, किस बैंक खाते पर बैंक ब्याज नहीं देते। देखो बैंक में जो खाते खुलते हैं कई प्रकार के होते हैं। एक तो होता है बचत, जो जनरली लोग खुलवाते हैं, आपका भी किसी ना किसी बैंक में बचत खाता होगा। एक होता है चालू खाता, ये कौन खुलवाता है, ये व्यापारी लोग खुलवाते हैं, क्योंकि उनको बहुत सारा लेन देन करना होता है, एक ही दिन में कई बार लेन देन करना होता है, तो उसके लिए चालू अकाउंट यानी चालू खाता होता है। और एक होता है सावधि जमा खाता, यानी एक तरीके से फिक्स्ड डिपॉजिट होता है, ठीक है। एक होता है रिकरिंग अकाउंट होता है। तो इस तरह कई अकाउंट होते हैं, लेकिन यहाँ पर ये बोला जा रहा है किस बैंक खाते पर बैंक ब्याज नहीं देती। तो ये जो चालू खाता है, यानी इसको हम लोग इंग्लिश में कहते हैं करंट अकाउंट। करंट अकाउंट में बैंक ब्याज नहीं देती है, ठीक है। इसका एक मेन रीज़न यही है कि जो व्यापारी लोग होते हैं वो बार बार निकालते बैठालते हैं अपना पैसा, तो इसीलिए बैंक कहती है कि अब हम इस पर ब्याज तो दे नहीं पाएंगे क्योंकि हमें इतनी काम करना ही पड़ रहा है इस पर कि बार बार हम निकाल के दे रहे हैं, बार बार जमा कर रहे हैं, तो इसके लिए अब हम इस पर कोई ब्याज नहीं देंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। पंद्रह हज़ार का तीन प्रतिशत वार्षिक ब्याज दर से चौबीस माह का साधारण ब्याज निकालो। तो देखो इसका जो फार्मूला क्या था, सिंपल इंटरेस्ट का फार्मूला था P R T upon hundred. P R T के पी क्या है, पी है मूलधन, आर क्या है रेट यानी दर, टी क्या है टाइम यानी समय। तो पी दे रखा है पंद्रह हज़ार, रेट दे रखा है तीन और समय दे रखा है चौबीस माह, लेकिन हम लोग यहाँ पर ईयर्स में लेते हैं, ठीक है। अब ईयर्स में क्यों ले रहे हैं, क्योंकि ईयर्स में ही ब्याज दर दे रखी हुई है, ठीक है। तो चौबीस माह का वर्ष में बदलेंगे तो कितना आएगा, दो, ठीक, क्योंकि एक माह में, एक साल में बारह माह होते हैं तो दो साल में चौबीस माह होंगे। इसको आप सॉल्व कर लो। अब यहाँ पर बचा तीन दूना छः और पंद्रह छक्का नब्बे, ठीक है। अब कितना निकल के आ गया, नौ सौ रुपये निकल के आ गया ब्याज। कितना हुआ, दो साल का तीन प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से नौ सौ रुपये निकल के आया ब्याज, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन है कोण सी व डी ज्ञात करो। देखो एक ये वृत्त बना है और वृत्त के अंदर आपका एक चतुर्भुज बना हुआ है। तो जब वृत्त के अंदर चतुर्भुज बना होता है तो उसे कहते हैं चक्रीय चतुर्भुज, चक्रीय, ठीक है, चक्रीय चतुर्भुज बना है, ठीक। और चक्रीय चतुर्भुज में क्या होते हैं, आमने सामने के कोण का योग कितना होता है, एक सौ अस्सी। याद रहेगा, आमने सामने के कोणों का योग कितना होता है, एक सौ अस्सी। तो यहाँ पर एंगल सी के सामने है एंगल ए और एंगल ए दे रखा है सौ, तो एंगल सी निकालने के लिए सौ को एक सौ अस्सी में घटा दो, तो ये आपका निकल के आ गया अस्सी। अब बात करें एंगल डी की, तो एंगल डी के सामने है एंगल बी, तो एंगल बी को घटा दो, ये निकल के आ गया आपका अस्सी को घटाना पड़ेगा क्योंकि जो बी है वो अस्सी का है, तो एंगल डी आपका निकल के आ गया सौ डिग्री। तो ये चीज़ आप समझ गए होंगे। देखो ये ए और ये सी, ये दोनों आमने सामने हैं, तो इनका योग जो होगा, ए और सी का योग कितना होगा, एक सौ अस्सी होगा। इसी तरह एंगल बी और एंगल डी ये दोनों आमने सामने हैं, तो इनका योग एक सौ अस्सी होगा। तो जब ये आपका अस्सी दे रखा तो ये ऑटोमेटिक सौ हो जाएगा क्योंकि एक सौ अस्सी में अस्सी को घटा दो सौ आ गया। उसी तरह जब ये सौ का है तो ये ऑटोमेटिक अस्सी का हो जाएगा, एक सौ अस्सी में जब सौ घटाएंगे तो अस्सी हमें मिलेगा, तो दोनों हमें यहाँ पर मिल गए। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। लिखा हुआ है एक बटे दो की पावर माइनस तीन इंटू एक बटे दो की पावर तीन। अब देखो इसको हम लोग दो तरीके से सॉल्व कर सकते हैं, बहुत ही आसान है। देखो ध्यान से, पहला तरीका क्या करें, ये जो पावर में माइनस थ्री है इसको सॉल्व कर लें। जब भी किसी में माइनस में पावर लगी होती है तो हम इस भिन्न को अंश को हर में और हर को अंश में बदल लेते हैं और जो पावर होती है वो प्लस में आ जाती है। देखो ध्यान से, ये एक बटे दो है तो इसको हम करेंगे दो बटे एक और ये जो माइनस की पावर है ये प्लस में आ जाएगी। क्लियर? और एक बटे दो ये आपका ये दे रखा है, ठीक है। अब क्या करेंगे, अब इसको सॉल्व कर लो। दो की पावर तीन कितना होता है, आठ, यानी दो का जो क्यूब होता है वो होता है आठ। और यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर आप इसका आठ लिखा, ये मल्टीप्लाई, और एक बटे दो, दो की क्यूब कितना होगा, आठ, आठ और आठ कट जाएगा, आंसर आपका आ गया एक। क्लियर हो गया बात? ये तो हो गया पहला तरीका। अब यहाँ पर देखो दूसरा तरीका, दूसरे तरीके से कैसे सॉल्व करेंगे, क्योंकि इस तरीके से हम पहले भी क्वेश्चन आपको पिछले वीडियोस में करा चुके हैं। देखो ध्यान से, यहाँ पर बेस वैल्यू समान है, यहाँ पर भी एक बटे दो है और यहाँ पर भी एक बटे दो है। जब बेस वैल्यू समान होती है और बीच में मल्टीप्लाई हो तो जो उनकी पावर होती वो आपस में जुड़ जाती हैं, तो इसको आपस में जोड़ दो, माइनस थ्री और प्लस थ्री। अब माइनस थ्री और प्लस थ्री है तो यहाँ पर ये दोनों घट के जीरो हो जाएंगे, ठीक है। तो जब किसी भी पावर में जीरो आ जाए, किसी भी संख्या के पावर में जीरो आ जाए तो उसका आंसर कितना आएगा, वन। कई बार बता चुका हूँ, अगर किसी भी नंबर की पावर में जीरो आ जाए तो आंसर हमेशा वन आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न संख्या आठ है, x cube minus four x, इसको सरल करना है। तो सरल करने के लिए सबसे पहले हमें इसमें जो कॉमन मिल रहा है वो हम बाहर कर लें। यहाँ पर दोनों में ऐसी कौन सी चीज़ कॉमन है, यहाँ पर भी एक्स है और यहाँ पर भी एक्स है, तो यहाँ पर हम एक्स को कॉमन ले लेते हैं। एक्स को जब यहाँ से कॉमन लेंगे, एक्स क्यूब है तो यहाँ पर बचेगा एक्स स्क्वायर माइनस, यहाँ पर फोर एक्स है तो यहाँ पर हमने एक्स कॉमन ले लिया तो बचेगा केवल फोर। क्लियर। अब यहाँ पर आप देखिए ये एक्स स्क्वायर है और माइनस ये फोर है, ये फोर भी किसी का स्क्वायर होता है, किसका स्क्वायर होता है, टू का स्क्वायर होता है, ठीक। अब यहाँ पर आपको कौन सा फॉर्मूला दिख रहा है, A square minus B square. जब A square minus B square का फार्मूला दिख रहा है तो उसको एक्सपेंड कर दो, x minus two x plus two. A square minus B square का फार्मूला होता है ए प्लस बी, एक ब्रैकेट में एक ब्रैकेट में ए माइनस बी, तो ये तो आपको मालूम होगा। तो ये आपका निकल के आ गया आंसर। क्लियर हो गई बात। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, क्वेश्चन नंबर नौ। फोर्टीन की power minus two into seven की power two into twenty eight into five की पावर टू। अब इसको सॉल्व करने के लिए ध्यान से देखना कितना आंसर आएगा इसका, ठीक है। चलो फोर्टीन की पावर माइनस टू है, तो हमने बताया था जब भी पावर माइनस में हो तो उसको नीचे ले आओ, यानी अंश को हर में कर दो और हर को अंश में कर दो। अब फोर्टीन में अंश हर तो है नहीं, लेकिन अगर नहीं है तो हम यहाँ पर इसके नीचे एक ऑटोमेटिक एज्यूम कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमें क्या करना होगा, तो हम इसको फोर्टीन अपॉन वन एज्यूम कर लेते हैं। तो जब इसको पलटेंगे तो वन अपॉन फोर्टीन हो जाएगा, और ये जो पावर है ये आपकी ऑटोमेटिक जो माइनस में थी ये प्लस में हो जाएगी, ठीक है। इंटू सेवन इंटू सेवन कर सकते हैं, क्लियर। ये ट्वेंटी एट, ये फाइव की पावर टू है यहाँ पर, और ये जो फाइव की पावर टू है ये पच्चीस समझ लो, इसको हमने खोल दिया। अब एक बटे चौदह का स्क्वायर है, ठीक है, यानी दो बार चौदह चौदह लिखा है, तो जब हम सात से दो बार इसको काटेंगे तो नीचे बचेगा सात दूना चौदह, और इस वाले सात से जब काटेंगे तो सात दूना चौदह बचेगा। अब ऊपर बचा अट्ठाईस और पच्चीस। अब इसको आप सॉल्व कर लो, कितना आएगा, अट्ठाईस और पच्चीस का जब हम गुणा करेंगे तो हमें कितना मिल जाएगा, इसको कैलकुलेट कर लो, पच्चीस सात सौ, ठीक, और नीचे कितना बचेगा, चार। अब इसको सॉल्व कर लो, अगर सात सौ में चार डिवाइड हो जाए तो डिवाइड कर लो, ये आपका आ जाएगा एक सौ पचहत्तर। क्लियर हो गई बात। जब इसको सॉल्व किया तो आंसर कितना आया, एक सौ पचहत्तर। देखो कोई मिस्टेक हो गई हो तो नीचे कमेंट में बताओ, या कोई डाउट हो तो नीचे कमेंट में ज़रूर बताओ। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, लाभांश शेयर के किस मूल्य पर दिया जाता है, अंकित मूल्य या बाजार मूल्य? तो देखो अंकित मूल्य और बाजार मूल्य, इन दोनों में डिफरेंस आपको पता होना चाहिए कि आखिर किसी शेयर का अंकित मूल्य क्या होता है और बाजार मूल्य क्या होता है। जब भी शेयर पहली बार इशू किए जाते हैं, देखो कोई भी कंपनी है, मान के चलो तुम्हारे आसपास कोई भी कंपनी है, हम अमूल का एग्जाम्पल ले लेते हैं। अमूल तो बड़ी फेमस कंपनी, इसको तो आप जानते ही हैं। अभी अमूल शेयर बाज़ार में लिस्ट नहीं है, लेकिन जब अमूल शेयर बाज़ार में लिस्ट होगी तो वो जब लिस्ट होने जाएगी तो अपना जो उसका इशू प्राइस होगा, जो उसकी फेस वैल्यू इंग्लिश में हम कहते हैं अंकित वैल्यू, ठीक है, तो वो जब जिस प्राइस पे शेयर पहली बार इशू किए जाते हैं वो होता है आपका फेस वैल्यू। और बाज़ार में उतरने के बाद उसकी शेयर की वैल्यू बढ़ती रहती है, बढ़ती रहती है या घट जाए, जैसा भी हो, कभी बढ़ेगी कभी घटेगी, तो उस समय जो बढ़ी या घटी वैल्यू होती है उस समय उसे कहते हैं बाजार वैल्यू। ठीक है, तो बाजार मूल्य और अंकित मूल्य दोनों में डिफरेंस समझ में आ गया होगा। जब शेयर पहली बार इशू किया जाता है तो जिस प्राइस पे इशू किया जाता है वो होता है आपका अंकित मूल्य, और जिस टाइम हम शेयर को देखें और उस समय बाजार पे क्या रेट चल रहा है उसका, तो वो हो जाता है बाजार मूल्य। अब जब लाभांश की बात आती है, लाभांश किस मूल्य पर दिया जाता है, तो लाभांश हमेशा अंकित मूल्य पर दिया जाता है। याद रहेगा आपको, लाभांश हमेशा अंकित मूल्य पर दिया जाता है, बाजार मूल्य पर नहीं दिया जाता, क्योंकि बाजार की वैल्यू तो हमेशा घटती बढ़ती रहती है और जो अंकित मूल्य होता है वो स्टार्टिंग में सेम रहता है। ठीक है, चलो उम्मीद करता हूँ कि ये चीज़ें आपके समझ में आ गई होंगी। अगर कोई भी प्रश्न में डाउट हो तो नीचे कमेंट में बताइएगा। ऐसे ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस के हल जानने के लिए, सोल्यूशन जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और घंटी का निशान जरूर दबा लें ताकि ऐसे ही वीडियो आपको लगातार मिलते रहें। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।